Welcome है फ्रेंड्स हमारे YouTube channel RK nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ये क्वेश्चन। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Origin of the hamstring muscles is, hamstring मांसपेशियों की जो उत्पत्ति है वो किससे होती है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। देखिए बीएसएफ Staff Nurse 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, ischial tuberosity, ischial tuberosity, option B यहाँ पे राइट होगा। एक्सप्लेन देख लें। जांच का पिछला भाग फ्लेक्सर, जांच का पिछला भाग फ्लेक्सर भाग, ये जो पिछला भाग है फ्लेक्सर, ये मसल्स, तीन मसल्स से बना होता है, ये तीन मसल्स से बना होता है जिसे संयुक्त रूप से हैमस्ट्रिंग मसल्स कहा जाता है। जो जांघ का पिछला भाग है फ्लेक्सर, ये तीन मसल्स से बना होता है जिसे संयुक्त रूप से हैमस्ट्रिंग मसल्स कहते हैं। अगला पॉइंट है कि इन तीनों ही मसल्स की उत्पत्ति, इन तीनों ही मसल्स की जो उत्पत्ति है वो एस्कियल ट्यूबरोसिटी से और इंसर्शन टिबिया के प्रॉक्सिमल भाग में होता है। अगला क्वेश्चन है दो नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। निम्न में से कौन सा एक फीमर की नेक के फ्रैक्चर वाले एक मरीज के लिए रिलेवेंट क्लिनिकल फीचर है। देखिए एम्स पटना Staff Nurse 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पे आपका सी राइट होगा, ऑप्शन सी राइट होगा, shortening of the affected extremity with external rotation. कहने का मतलब है कि बाहरी घुमाव के साथ प्रभावित छोर का छोटा होना। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। फीमर के प्रॉक्सिमल पोर्शन में उसके हेड या फिर नेक के फ्रैक्चर होने को फ्रैक्चर ऑफ हिप कहा जाता है। फीमर के प्रॉक्सिमल पोर्शन में उसके हेड या फिर नेक के फ्रैक्चर होने को फ्रैक्चर ऑफ हिप कहा जाता है। अगला पॉइंट है कि इसके क्लिनिकल फीचर्स में पेन एवं प्रभावित एक्सट्रीमिटी के एक्सटर्नल रोटेशन के साथ उसका शॉर्ट होना होता है। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। When convex surface fits into concave surface this is called as, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए UPPSC यूपी Staff Nurse 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है यूपीपीसीएस में, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं गेस करें। क्वेश्चन कह रहा है कि जब उत्तल सतह अवतल सतह में फिट हो जाती है तो इसे क्या कहा जाता है। When convex surface fits जब उत्तल सतह इनटू कनकेव सरफेस अवतल सतह में फिट हो जाती है तो दिस इज कॉल्ड है, तो इसे क्या कहा जाता है? अब बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पे आपका सी राइट होगा, हिंज कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट होगा, हिंज कहा जाता है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, हिंज जॉइंट में एक बोन का कन्वेक्स सरफेस दूसरी बोन के कनकेव सरफेस में फिट हो जाती है। हिंज जॉइंट में एक बोन का कन्वेक्स सरफेस दूसरी बोन के कनकेव सरफेस में फिट हो जाती है। अगला पॉइंट है कि these joint allow only flexion flexion and extension. These joint allow only flexion and extension. जो आपके ये जोड़ हैं, जो फ्लेक्शन और एक्सटेंशन जो जोड़ हैं, ये क्या करते हैं कि लचीलेपन और विस्तार की अनुमति देते हैं। ये जोड़ केवल लचीलेपन और विस्तार बढ़ा विस्तार की अनुमति देते हैं, फैलाव की अनुमति देते हैं। अब यहाँ पे आपका जो अगला पॉइंट है वो है एग्जाम्पल और knee, elbow, ankle ankle, atlanto occipital and interphalangeal joint box. तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर है, I sprain may be defined by. देखिए ये H S S C staff nurse Haryana 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, I sprain may be defined by. तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, injury to ligamentous structure surrounding joint. Option D यहाँ पे आपका राइट होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि I sprain may be defined by, मोच को परिभाषित कीजिए। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी राइट होगा, injury to ligamentous structure surrounding joint. तो देखिए इसका मतलब है आपका जो ऑप्शन डी है, इसका मतलब है कि जोड़ के आसपास की जो लिगामेंट हैं, संरचनाएं हैं, इन पर चोट लगना, जोड़ के आसपास की लिगामेंट संरचनाओं को चोट पहुंचना। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, रेंचिंग एंड ट्विस्टिंग, रेंचिंग और ट्विस्टिंग मोशन के कारण एक जॉइंट सराउंडिंग लिगामेंटस स्ट्रक्चर में इंजरी होना स्प्रेन कहलाता है। रेंचिंग और ट्विस्टिंग मोशन के कारण एक जॉइंट सराउंडिंग लिगामेंटस स्ट्रक्चर में इंजरी होना स्प्रेन कहलाता है। और यहाँ पे आपका अगला पॉइंट है, an excess stretching of a muscles fascia और टेंडन कॉल्ड स्ट्रेन।
कहने का मतलब है कि जो आपका ये दूसरा पॉइंट है कि मांसपेशी या फिर कंडरा का अत्यधिक खिंचाव, जिसे हम तनाव कहते हैं, जिसे तनाव कहा जाता है। तो बताएं क्या होगा इसका right answer. Question number five है, end of two bones is connected by. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। देखिए R M L Delhi staff nurse 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, लिगामेंट। ऑप्शन सी आपका राइट होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि दो हड्डियों का सिरा जिसके द्वारा, किसके द्वारा जुड़ा होता है। जो दो हड्डियां हैं इनका जो सिरा है वो किसके द्वारा जुड़ा होता है, या दो हड्डियां किसके द्वारा जुड़ी होती है, कनेक्टेड बाय किसके द्वारा जुड़ी होती है, तो ये लिगामेंट के द्वारा जुड़ी होती है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है। यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। Fibrous connect fibrous connective tissue के बैंड अथवा सीट जो जॉइंट पर जुड़ने वाली बोन्स को आपस में जोड़ते हैं उन्हें लिगामेंट कहा जाता है। फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के बैंड अथवा सीट जो जॉइंट पर जुड़ने वाली बोन्स को अर्थात हड्डियों को आपस में जोड़ते हैं इन्हें हम लिगामेंट कहते हैं, इन्हें या फिर लिगामेंट कहा भी जाता है इन्हें। अगला पॉइंट है आपका फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के बैंड जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के बैंड जो मसल्स को बोन्स से जोड़ते हैं उन्हें हम टेंडन कहते हैं। फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के जो बैंड हैं, देखिए इनमें थोड़ा सा लोग कंफ्यूजन हो जाता है लोगों को और क्वेश्चन गलत करके चले जाते हैं। जो आपका फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के बैंड अथवा सीट जो जॉइंट पर जुड़ने वाली बोन्स को आपस में जोड़ते हैं उन्हें हम लिगामेंट कहते हैं। और फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के बैंड जो मसल्स को बोन्स से जोड़ते हैं, जो मांसपेशियों को बोन्स से जोड़ते हैं उन्हें हम टेंडन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है छः नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। Goniometer is used to assess. देखिए डीएसएसबी Staff Nurse 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। Goniometer is used to assess, आकलन के लिए गोनियोमीटर का उपयोग किया जाता है। अब किसके आकलन के लिए गोनियोमीटर का उपयोग किया जाता है तो बताएं, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, range of motion of joint, range of motion of joint, option C यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। गोनियोमीटर एक यंत्र होता है, जो आपका गोनियोमीटर है ये एक यंत्र होता है जिसका उपयोग जॉइंट में होने वाली मूवमेंट, गोनियोमीटर एक यंत्र होता है जिसका उपयोग जॉइंट में होने वाली मूवमेंट और जॉइंट के एंगल को नापने में किया जाता है। गोनियोमीटर एक यंत्र यंत्र है जिसका उपयोग जॉइंट में होने वाली मूवमेंट जो होती है और जॉइंट के एंगल को मापने में किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है सात नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। एक मरीज के नी जॉइंट में पेन, रेडनेस, वार्मथ और स्वेलिंग किसको इंडिकेट करती है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। एक मरीज के नी जॉइंट में पेन हो रहा है, रेडनेस है और वार्मथ है और स्वेलिंग है, उस जो कि किसको इंडिकेट करती है? देखिए ये IGNOU post basic BSc nursing, sorry यहाँ पे पोस्ट बीएससी नर्सिंग में पूछा गया क्वेश्चन है 2015 में। इग्नू में पोस्ट बीएससी नर्सिंग में पूछा गया क्वेश्चन है 2015 का। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, इन्फ्लेमेशन। ऑप्शन बी आपका राइट है, इन्फ्लेमेशन। कि देखिए एक मरीज के नी जॉइंट में पेन भी हो रहा है, रेडनेस है, वार्मथ है और स्वेलिंग भी है। इसे हम किसके द्वारा इंडिकेट करते हैं? तो हम इन्फ्लेमेशन के द्वारा इंडिकेट करते हैं, इन्फ्लेमेशन के द्वारा इंडिकेट करते हैं। अब यहाँ हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। एक्यूट इन्फ्लेमेशन, एक्यूट इन्फ्लेमेशन निम्नलिखित फाइव कार्डिनल या फिर क्लासिकल साइंस जैसे कि clinical hallmark of inflammation, inflammation द्वारा प्रकट होती है। जैसे कि रेडनेस हो गया, rubor, warmth, colour, swelling, tumour, pain, dolor और यहाँ पे लॉस ऑफ फंक्शन। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। लॉकिंग ऑफ नीज, घुटने का लॉक हो जाना एज अ सिम्टम्स मीन्स, इसका क्या मतलब है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। लक्षण के रूप में घुटने का जो घुटने का लॉक हो जाना क्या कहलाता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए G G I P M E R staff nurse दो हज़ार सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन है कि locking of knee as a symptoms means, लक्षण के रूप में जो घुटने का लॉक हो जाना क्या कहलाता है। अब ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, गेट कर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा, stiffness of knee. Option C right है आपका, स्टिफनेस ऑफ नी। तो देखिए यहाँ पे स्टिफनेस ऑफ नी इसका मतलब होता है कि घुटने की अकड़न, घुटने की अकड़न, स्टिफनेस का मतलब होता है अकड़न, ठीक है, ऑफ नी, घुटने की अकड़न। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि लॉकिंग ऑफ नी का मतलब होता है जो घुटने का लॉक हो जाना, तो इसका मतलब है कि स्टिफनेस ऑफ नी, घुटने के घुटने का अकड़ जाना। एक्सप्लेन देख लें यहाँ पे। लॉकिंग ऑफ नी से अभिप्राय है कि लेग्स का एक पोजीशन में स्टक होना। लॉकिंग ऑफ नी से अभिप्राय है या इसका मतलब है कि लेग्स का जो टांगें होती हैं इनका एक पोजीशन में स्टक हो जाना, जिससे इन्हें बेंड अर्थात फ्लेक्स अथवा स्ट्रेंथन अर्थात एक्सटेंड करना इम्पॉसिबल हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर नौ नंबर, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पहले क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद ही आंसर दें। कीमोथेरेपी ले रहे मरीज के लिए निम्न में से कौन सा लेबोरेटरी टेस्ट महत्वपूर्ण होता है? कीमोथेरेपी ले रहे मरीज में मरीज के लिए कौन सा जो लेबोरेटरी टेस्ट है वो महत्वपूर्ण हो जाता है? देखिए इग्नू पोस्ट बीएससी नर्सिंग 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पे ए आपका ए राइट होगा, डब्ल्यूबीसी डब्ल्यूबीसी। कीमोथेरेपी ले रहे मरीज के लिए निम्न से कौन सा लेबोरेटरी टेस्ट आवश्यक होता है? डब्ल्यूबीसी टेस्ट आवश्यक हो जाता है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। कीमोथेरेपी वाले पेशेंट के लिए, कीमोथेरेपी वाले पेशेंट के लिए डब्ल्यूबीसी काउंट महत्वपूर्ण होता है। कीमोथेरेपी ले रहे मरीज मरीज के लिए, पेशेंट के लिए जो डब्ल्यूबीसी काउंट होता है वो महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इनके कम होने से बॉडी में लाइफ लाइफ थ्रेटनिंग, ठीक है, लाइफ थ्रेटनिंग अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन हो सकता है। कीमोथेरेपी वाले जो पेशेंट है उनके लिए डब्ल्यूबीसी काउंट महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इनके कम होने से बॉडी में क्या होता है, लाइफ थ्रेटनिंग और अपॉर्चुनिस्टिक अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दस नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। सर्विक्स के कैंसर वाली महिला की मृत्यु का मुख्य कारण क्या है? सर्विक्स की सर्विक्स के कैंसर वाली जो महिला होती है उसकी मृत्यु का जो मुख्य कारण है वो क्या होता है? देखिए B C C L staff nurse 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पे आपका सी राइट होगा, हेमोरेज। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है, हेमोरेज। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। सर्विक्स कैंसर वाले मरीजों की मृत्यु का जो कारण है वो अत्यधिक नियंत्रण, अत्यधिक अनियंत्रित रक्तस्राव, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में खून का बह जाना। सर्विक्स कैंसर जो होता है, सर्विक्स कैंसर वाले जो मरीज हैं या उन मरीजों मरीजों में जब ज़्यादा रक्तस्राव हो जाता है तो उसकी मृत्यु निश्चित हो जाती है कि ज़्यादातर ऐसे केसेस में जब ज़्यादा रक्तस्राव, बहुत ज़्यादा मात्रा में रक्तस्राव हो जाता है, हेमोरेज हो जाता है, तो उसके बचने के चांस बहुत ही रेयर केस में, बहुत ही रेयर होते हैं, बहुत ही कम होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख लें कि सर्विक्स कैंसर वाले मरीज़ की या मरीजों की मृत्यु का कारण अत्यधिक या अत्यधिक या फिर अनियंत्रित रक्तस्राव अर्थात हेमोरेज और वाइटल आर्गन तक और मेटास्टेसिस होना हो सकता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे आपका ग्यारह नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। Ventricular ventricular fibrillation ventricular fibrillation में किसे टॉप प्रायोरिटी मैनेजमेंट में सम्मिलित किया जाता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें।
क्वेश्चन को पहले समझ लें, अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद ये आंसर दें। वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशन में किसे टॉप प्रायोरिटी मैनेजमेंट में सम्मिलित किया जाता है? देखिए R U H S post B S C post basic nursing entrance exam 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए ऑप्शन यहाँ पे आपका सी राइट होगा, कार्डियो पल्मोनरी रिससाइटेशन CPR। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशन में किसे टॉप प्रायोरिटी मैनेजमेंट में सम्मिलित किया जाता है, तो यहाँ पे CPR को सम्मिलित किया जाता है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं इसे। वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशन, वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशन के दौरान सर्वप्रथम मरीज को शीघ्र डिफाइब्रिलेशन करना चाहिए, लेकिन डिफाइब्रिलेशन अवेलेबल नहीं होने तक basic life support BLS, basic life support BLS या फिर CPR करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है 12 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और जितनी भी क्वेश्चन है इसमें सभी पूछे गए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है, तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना किया करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में ऑप्शन भी आंसर दिया करें। देखिए साइनस ब्रेडिकार्डिया वाले मरीज में साइनस जो साइनस ब्रेडी साइनस ब्रेडिकार्डिया वाले मरीज में हार्ट रेट कितने से कम होती है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। साइनस ब्रेडिकार्डिया वाले मरीज में हार्ट रेट जो है वो कितने से कम होती है। इग्नी, ये देखिए ये भी पूछा गया क्वेश्चन है आपका, इग्नू पोस्ट बेसिक नर्सिंग में 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो वेरी सिंपल क्वेश्चन है। तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। साइनस ब्रेडिकार्डिया वाले मरीज में हार्ट रेट कितने से कम होती है, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है सिक्सटी पर मिनट, सिक्सटी बार पर मिनट। तो यहाँ हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। साइनस ब्रेडिकार्डिया में आर्टेरियल वेंट्रिकुलर रेट एडल्ट में 60 बीट पर मिनट और चिल्ड्रन में 70 बीट पर मिनट से कम हो जाती है। साइनस ब्रेडिकार्डिया में एट्रियल और वेंट्रिकुलर रेट एडल्ट में क्या होता है कि 60 बीट पर मिनट हो जाती है और चिल्ड्रन में 70 बीट पर मिनट से कम हो जाती है। इसमें साठ साठ बीट पर मिनट से कम हो जाती है एडल्ट में, और जो चिल्ड्रंस होते हैं उनमें 70 बीट पर मिनट से कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है 13 नंबर आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। देखिए कि क्वेश्चन वही है, थोड़ा घुमा फिरा के दूसरा पूछ लिया है, तरीका थोड़ा चेंज कर देते हैं पूछने का, तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, क्वेश्चन वही है। Sinus bradycardia is seen in, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, वेरी सिंपल क्वेश्चन है। देखिए E S I C staff nurse 2016 में मार्च सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है ये, sinus bradycardia is seen in. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। जो साइनस ब्रेडिकार्डिया है किसमें देखा जाता है, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, बताएं जल्दी से क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। जो साइनस ब्रेडिकार्डिया है किसमें देखा जाता है, तो देखिए ये साइनस ब्रेडिकार्डिया है, ये एथलीट्स में देखा जाता है ज़्यादातर। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट है। अब एक्सप्लेन देख लें, एथलेटिक हार्ट सिंड्रोम AHS, जो आपका AHS है ये क्या है, एथलेटिक हार्ट सिंड्रोम है, अथवा एथलेटिक हार्ट एक नॉन पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है, अथवा जो ये आपके एथलेटिक हार्ट है ये एक नॉन पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है जो सामान्य रूप से स्पोर्ट पर्सन में दिखाई देती है। एथलेटिक हार्ट सिंड्रोम अथवा एथलेटिक हार्ट एक नॉन पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है जो सामान्य रूप से स्पोर्ट पर्सन में दिखाई देती है। अगला पॉइंट है, इस कंडीशन में मानव हार्ट बड़ा हो जाता है। जो आपकी ये कंडीशन है AHS, ये कंडीशन है, इसमें क्या होता है कि मानव का जो हार्ट है वो बड़ा हो जाता है तथा आराम के समय हार्ट रेट सामान्य से कम हो जाता है। तो जो आराम के समय हार्ट रेट क्या होता है, ये सामान्य से नीचे चला जाता है, तो इसे क्या है, साइनस ब्रेडिकार्डिया कहा जाएगा। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था 13 नंबर। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।